स्क्रीन पर एक आदमी को देख रहे हैं आप। ये आदमी इस वक्त इतना महत्वपूर्ण हो गया है कि इस आदमी के लिए UK चाइना भिड़ चुके हैं और अमेरिका भी इस मामले में एंट्री ले रहा है और कह रहा है तुरंत इसे छोड़ो। आखिर क्या हुआ है? तो वहीं दूसरी तरफ चाइना पे प्रकृति का ये कौन सा कहर, अल नीनो के बावजूद स्थिति ऐसी हो गई है कि यहाँ बर्फीला तूफान शुरू हो गया है। आखिरकार चाइना के साथ क्या चीजें चल रही है? जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है। CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक तो भूकंप की मार और भूकंप के बाद एक और समस्या चाइना में आ रही है। वैसे आपको बता दें, दुनिया भर में ये कहा गया था कि अल नीनो का असर देखने को मिलेगा, खास तौर पर एशिया में, और अल नीनो की वजह से यहाँ पहले की तरह सर्दी नहीं पड़ेगी इस बार कम से कम। लेकिन चाइना के साथ एकदम उल्टा हुआ है। चाइना में बर्फीला तूफान, भयानक भूकंप के बाद माइनस चालीस डिग्री तक पहुंच गया है तापमान। और आपको बता दें, चीन की राजधानी बीजिंग में दिसंबर महीने में तापमान माइनस बत्तीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है और उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ रिकॉर्ड गिनती के बाद ये पहली बार है जब बीजिंग में सबसे लंबी शीतलहर दर्ज की गई है। सरकारी मीडिया बीजिंग डेली की एक रिपोर्ट के अनुसार बीजिंग के नानजियाओ में दर्ज किया गया है रविवार दोपहर को पहली बार शून्य डिग्री सेल्सियस। 11 दिसंबर से लेकर अब तक 300 घंटे ऐसे हैं जब तापमान शून्य से नीचे दर्ज किया गया है और बीजिंग खुद 9 दिनों तक लगातार माइनस दस डिग्री सेल्सियस के तापमान से जूझता रहा है। इस महीने चीन के अधिकांश हिस्सों में तेज शीतलहर चली है। चीन का उत्तरी और उत्तर पूर्वी इलाका भयानक ठंड से जूझ रहा है। ये तूफान आर्कटिक की तरफ से बहने वाली ठंडी हवा की वजह से आ रही है। रिपोर्ट के मुताबिक मध्य चीन के हेनान प्रांत और बीजिंग के दक्षिण पश्चिम वाले इलाके में गर्मी देने के लिए जो सिस्टम लगे थे वो सिस्टम फेल हो चुके हैं। जियाओजू शहर में वानफेंग बिजली संयंत्र में खराबी आ चुकी है और ऐसे कई जगह हैं जहां खराबी के कारण हीटिंग का प्रोसेस बंद हो गया है, गर्म पानी की सप्लाई नहीं हो पा रही है और ये कुव्यवस्था कई जगह में फैली हुई है। राजधानी बीजिंग में चल रही शीतलहर की वजह से कामकाज के ऊपर भी असर पड़ा है। शहर की मेट्रो प्रणाली में भी समस्याएं पैदा हो गई है और इस वजह से शहर में यातायात व्यवस्था भी चरमरा गई है। कहा जा रहा है कि विजिबिलिटी कम हो गई है, गाड़ियों को चलाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और दिसंबर की शुरुआत में बर्फबारी के कारण तो दो मेट्रो की टक्कर तक हो गई, जिसमें सैकड़ों लोग गंभीर रूप से जख्मी हो गए। इनमें से दो दर्जन यात्री, सैकड़ों लोग जख्मी हो गए थे और इनमें से दो दर्जन यात्री कहा जाता है कि गंभीर रूप से घायल हुए हैं। खैर, प्रश्न ये उठता है कि अल नीनो का असर चाइना के ऊपर क्यों नहीं पड़ रहा है? उल्टा चाइना के ऊपर प्राकृतिक चीजें एकदम उलटफेर की तरह क्यों हो रही है? खैर, अब तो ये शोध का विषय है, पर आपको बता दें समय थोड़ा सा अजीब चल रहा है चाइना के साथ। इसी बीच क्या होता है ना, अचानक से चाइना डेविड कैमरन के ऊपर बौखला जाता है। पहले तो UK, यूएस और चाइना के बीच कैसे रिलेशन है ये सभी को पता है। UK ने हाल फिलहाल में क्या किया है, व्यापारिक समझौते शुरू कर दिए हैं ताइवान के साथ खुल्लम खुल्ला। और व्यापारिक समझौते करने का मतलब है चाइना को गुस्सा दिलाना, और चाइना यहाँ नाराज भी हो रहा है। नाराज होकर चाइना ने वार्निंग भी दी कि आप ताइवान के साथ इस तरीके से घुल मिल क्यों रहे हो, व्यापार क्यों कर रहे हो। तो मामला सिर्फ यही नहीं पहुंचा। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, ग्लोबल टाइम्स का ये आर्टिकल है। और दरअसल मामला क्या था, जब डेविड कैमरन को बनाया गया विदेश मंत्री, तब चाइना ने कहा कि अब हमारी जो है गोल्डन वाला समय वो वापस आ रहा है। और कैमरन के आने के बाद चाइना और UK के रिश्ते बैक ट्रैक पर आ सकते हैं। एक महीने पहले यही उम्मीद जताया, क्योंकि कैमरन को माना जाता है प्रो चाइना। पर अभी क्या हो रहा है, एक महीने बाद डेविड कैमरन ने ऐसा क्या कर दिया कि ग्लोबल टाइम्स ने ही आर्टिकल लिखा कि ऐसा लगता है कि चाइना UK का जो गोल्डन एरा था उसको लेकर कैमरन के व्यू बदल गए हैं। और इसका मतलब है कि कैमरन के दिमाग में कब्जा कर लिया है एंटी चाइनीज फोर्स ने, इन्होंने यहाँ की राजनीति को हाईजेक कर लिया है। मतलब ये अमेरिका के ऊपर आरोप लगा रहे हैं। अब डेविड कैमरन ने ऐसा क्या किया है जिसको लेकर ये सारी बातें कही जा रही है, तो आपको बता दें, स्क्रीन पर चाइना के एम्बेसी के प्रवक्ता, इनका एक रिमार्क आप सुन सकते हो। इन्होंने एक पूरा डिटेल में आंसर दिया है और इस आंसर को छापा भी गया है चाइना के सरकारी मीडिया के द्वारा। इसके अलावे ग्लोबल टाइम्स ने भी इस बात को रिपीट किया है। अब इसमें लिखा क्या है, इसमें लिखा गया है कि डेविड कैमरन जो कह रहे हैं, पहली बात तो हम बता दें कि चाइना कोई आक्रामक देश नहीं है और ये हमारी परंपरा नहीं है। हम तो सबके साथ मिलकर चलना चाहते हैं, हम साइबर सिक्योरिटी मामले में भी सबके साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। लेकिन डेविड कैमरन ने जो बयान दिया है national security law for Hong Kong को लेकर कि ये हमारे जॉइंट डिक्लेरेशन को नहीं मान रहा है तो ये गलत है। हांगकांग में हमारी पहुंच है और हम वही करेंगे जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी के लिए सही लगेगा। आप शीतकालीन मानसिकता से बाहर आइए, मतलब शीत युद्ध वाला जो हाल था उससे बाहर आइए। अब डेविड कैमरन ने ऐसा क्या कह दिया है, तो जैसा कि आपको पता है हांगकांग UK चाइना के बीच में एक बड़ा समझौते का असर है, जिसमें हांगकांग को कहीं ना कहीं चाइना को दिया गया और चाइना ने जॉइंट डिक्लेरेशन के अनुसार हो या विपरीत हो उस पर अपने नियम थोपने शुरू कर दिए। अब हुआ क्या है, ये जो शख्स देख रहे हैं आप, इस शख्स के बारे में आजकल मीडिया में खूब आ रहा है। यूएस UK ये सब कह रहे हैं कि जिमी लाई को छोड़ दो। कौन है ये बंदा? ये बंदा हांगकांग का एक बिजनेस टाइकून है, अरबपति है। नॉर्मली अरबपति लोग जल्दी सरकार से पंगे नहीं लेते हैं, लेकिन ये वो बंदा है जो कि जर्नलिस्ट भी है और एकदम खुल्लम खुल्ला सरकार से पंगे लेता रहा है। अब चीनी सरकार का ये कहना है कि ये हांगकांग में जो चाइना सरकार के खिलाफ प्रदर्शन हो रहे थे उसका हिस्सा रहा है। अब इन्हें कोर्ट में लाया गया है। कोर्ट में लाने के बाद ये कहा गया कि विदेशों के दुश्मनों के साथ इनके कुछ कांटेक्ट हैं जो नेशनल सिक्योरिटी के लिए एक खतरा है और इनका ट्रायल शुरू हो गया है। यूएस UK ये कह रहे हैं कि इन्हें आप छोड़िए, आप इन्हें जबरदस्ती आप कैद में रख रहे हैं। 2020 से ही इनके ऊपर केस चल रहा है और अब अगर फैसला होता है तो इन्हें आजीवन कैद में रखा जा सकता है। यही वजह है, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं, यूएस UK ये कह रहे हैं कि आप इन्हें रिलीज कीजिए। और इसी संबंध में डेविड कैमरन ने एक बयान दिया और कहा कि ये तो हमारे हांगकांग समझौते का उल्लंघन है, जिसका जवाब चाइना ने दिया। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।